नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं जो है आपको ओवरव्यू देने वाला हूँ Acer Nitro 5 Ryzen 5 1650 variant का। दोस्तों ये एसर जो है Nitro 5 2019 वेरिएंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं जो लिड पैनल है ऊपर से किस तरीके से दिखता है, जो है प्लास्टिक से बना हुआ है। कुछ यहाँ पर जो है आपको डिज़ाइन दी गई है और इधर भी आपको दी गई है। साथ ही साथ आपको जो एसर की ब्रांडिंग यहाँ पर और NITRO की ब्रांडिंग यहाँ पर दी गई है। ये रहा इसका बैक लुक, देख सकते हैं दो फैंस दिए गए हैं और कुछ रबर पैडिंग दी गई हैं। एसर की जो है आपको वारंटी स्टिकर दिया गया है, कुछ मॉडल नंबर मेंशन किए गए हैं, देख सकते हैं आप। बात करते हैं लेफ्ट साइड की, तो आपको दिया गया है Kensington lock, R J forty five, H D M I two point zero, U S B type C, दो U S B three point zero port. Right में दिए गए आपको vents, D C port, charging और battery indicator, U S B two point zero port और हेडफोन ऑडियो माइक कॉम्बो। दोस्तों करते हैं इसकी लिड को ओपन। दोस्तों ये लिड जो है एक हाथ से आराम से आप देख सकते हैं ओपन हो जाती है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। देख सकते हैं लिखा गया है full H D ten eighty P, Acer की ब्रांडिंग है। ऊपर आपको सेवन ट्वेंटी पी कैमरा मिलता है और साथ ही साथ जो है आपको कुछ ब्रांडिंग दी गई है। राइजन 5 का जो है प्रोसेसर है, जी जी फोर जी टी एक्स का स्टिकर है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ मेंशन किया गया dual M dot two support plus one H D D slot, narrow bezel, I P S display, Acer Nitro sense and cool boost, Acer network optimizer और H D M I port दिया गया है। साथ ही साथ आपको जो है माउस पैड दिया गया है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सिस्टम को। दोस्तों यहाँ रहा पावर पोर्ट। दोस्तों सिस्टम स्टार्ट हो गया है। दोस्तों इसमें एस एस डी नहीं दी गई है, हार्ड ड्राइव है। तो देखते हैं कि समय कितना लगता है। दोस्तों ये हमारा सिस्टम स्टार्ट हो गया है।
इसमें एक 15.6 इंच का full H D I P S anti glare display है।
दोस्तों ये जो हमारा सिस्टम है वो बूट हो गया है। मैं आपको इसका सिस्टम दिखा देता हूँ।
दोस्तों जो हमारे पास वेरिएंट है वो है A M D Ryzen three five five zero H with Radeon Vega mobile G P U. साथ ही साथ इसमें एट जी बी की रैम दी गई है, लेकिन जो है अनफॉर्चुनेटली दो जी बी जो है वेगा एट ने ली हुई है, तो five point nine G B आपको फ्री मिलती है। साथ ही साथ वन टी बी आपको एच डी डी मिलती है, इसमें एस एस डी आपको नहीं दी गई है। साथ ही साथ जो आपको Nvidia GeForce G T X sixteen fifty का जी पी यू मिलता है, four G B G D D R five memory है और ये आपका ए एम डी का रेडियन वेगा एट ग्राफिक है, दो जी बी का जो आपको रैम जो है कंज्यूम करे हुए हैं। दोस्तों बात करते हैं इसकी कीबोर्ड की। दोस्तों आप देख सकते हैं चिकलेट कीबोर्ड है, रेड बैकलेट है सिर्फ। दोस्तों देख लीजिए बैक बैकलेट जो जल रही है, लेकिन आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। काफ़ी अच्छी बैकलाइट जल रही है। और जो आपको डब्ल्यू एस डी जो है गेमिंग कीज़ हाईलाइटेड है, इधर एरो कीज़ भी हाईलाइटेड है और आपको जो ये टच पैड दिया गया है। दोस्तों बात करते हैं ये जो इसमें दिया हुआ है डेडिकेटेड NITRO सेंस की, इससे आप जो है NITRO सेंस एक्टिवेट कर सकते हैं। NITRO सेंस से आप जो है फैंस की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। आप यहाँ से जो है ऑटो, मैक्स और कस्टम पर सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपको स्पीड घटानी बढ़ानी है। यहाँ से कूल बूस्ट कर सकते हैं। अगर चाहें तो यहाँ से आप जो है थर्टी सेकेंड के बाद भी अगर आप बैकलाइट जो है कीबोर्ड की बंद नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डिसेबल कर सकते हैं। बस दोस्तों आपको इस वीडियो में इतना ही बताना था। दोस्तों इसके रिलेटेड मैं जो एक प्रोज एंड कॉन्स वीडियो बनाने वाला हूँ, तो उसके लिए जो है आप स्टे ट्यून्ड रहिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप चाहते हैं तो ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।